नमस्ते everyone, welcome back to my channel Abhipreeykrishna. और आज मेरे हस्बैंड लंच नहीं ले गए थे तो थोड़ा सा टाइम था, तो मैंने सोचा चलिए कुछ आज हम अचार वगैरह बनाएंगे। तो आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ मिक्स अचार, गाजर, मूली और मिर्च का अचार। तो अचार बनाने से पहले मुझे कुछ बनाना था अपने लड्डू गोपाल के लिए भोग और कुछ नाश्ते में, जैसा ऐसा नाश्ता जो मेरे लड्डू गोपाल भी खा सकें और हम भी सब चाय के साथ खा सकें। और उसके बाद फिर हम अपना प्रिपेयर करेंगे अचार। तो यहाँ पे मैंने बनाई है आलू की पकौड़ी, और जो सिंपल से आलू होते हैं उनको कट कर लिया था और सिंपल बेसिक से मसाले थोड़े से ऐड करके बेसन में और फटाफट से मैंने यहाँ पे बना दी थी पकौड़ियाँ और उनको लगाया लड्डू गोपाल को भोग। और उसके बाद में फिर मैंने यहाँ पे जो हमारे वेजिटेबल्स हैं जिनको, जिनका हमें अचार बनाना है, उनको मैंने अच्छे से वॉश कर लिया था और उसको अच्छे से पील करके हम उसको अपने हिसाब से जैसी हमको उसका शेप चाहिए उस हिसाब से कट कर लेंगे। मैंने यहाँ पे उनको थोड़ा सा लंबा लंबा कट किया है तो थोड़ा सा वो अच्छे लगते हैं देखने में। आप चाहें तो गोल भी कट कर सकते हैं, जैसी आपकी इच्छा हो, जैसा आपका मन करे उस तरीके से आप कट कर लीजिए। मैं यहाँ पे इनको लंबा लंबा सा कट कर रही हूँ, एक के तीन या चार पीसेस बना रही हूँ। सर्दियों में काफ़ी अच्छा लगता है इस तरीके से मिक्स अचार बनाना और खाना, और मुझे तो बनाना बहुत पसंद है। मुझे, मेरा मन करता है कि बस मैं अचार की रेसिपीज़ बनाती रहूँ, बनाती रहूँ, मेरे घर में खूब सारा अचार रखा हो। और इस तरीके से मैंने कुछ लंबे पीसेस में मिर्च को कट कर लिया था, और ये बहुत ज़्यादा तीखी वाली मिर्ची नहीं है, थोड़ा सा हल्की तीखी मिर्ची है। और फिर मैंने उसको डाल दिया धूप में सूखने के लिए लगभग दो दिन के लिए। और उसके बाद मैं आ गई किचन में, और मेरे किचन की सफाई कुछ दिनों से पेंडिंग थी, बहुत गंदी हो रखी थी किचन, और मुझे गंदी किचन बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगती है। मुझे क्या किसी को भी गंदी किचन पसंद नहीं है, लेकिन क्या करें, आज साफ़ करो नेक्स्ट डे फिर वैसी की वैसी ही हो जाती है, तो अच्छा नहीं लगता है काम करते हुए जब तक किचन क्लीन ना हो। तो मैंने उसको क्लीन किया, और क्लीन करने के बाद किचन का हाल कुछ ऐसा था और देखने में काफ़ी अच्छा लग रहा था, लेकिन ये बस एक या दो दिन ही अच्छा लगेगा, उसके बाद फिर से हमारी किचन वैसी की वैसी ही हो जाएगी, सारा अस्त व्यस्त सामान हो जाता है। अगर हम अपने आप रखते हैं तो सामान जगह पे रखते हैं, लेकिन अगर बच्चे रखते हैं तो इधर से उधर सामान कर देते हैं। और ये हमारा जो हमने वेजिटेबल्स अपनी धूप में रखी थी, ये धूप में अच्छे से सूख गई हैं, जितनी हमको चाहिए थी उतना सूख गई हैं। तो अब इसके लिए मसाला प्रिपेयर करेंगे। तो मैंने यहाँ पे एक स्पून लिया है जीरा, और एक स्पून ली थी सौंफ, और आधे स्पून के करीब ली है मेथी, और पाँच छः लाल मिर्च ली हैं, और दो करीब दो स्पून के करीब धनिया ली थी, और सरसों ली है दो स्पून के करीब, और काली मिर्च आधा स्पून ली थी। और इनको हमें बिल्कुल हल्का सा ग्राइंड करना है, यानी कि बिल्कुल दरदरा सा पीसना है, बिल्कुल हल्का सा, जिसमें जब हम इसको खाएंगे अचार को तो हमारे मुंह में आएगा तो उसका टेस्ट बहुत अच्छा आएगा।
और उसके बाद मैंने यहाँ पे थोड़ा सा ऑयल गरम करने के लिए रख दिया है और हमको इस ऑयल को बहुत ज़्यादा गर्म नहीं करना है, बिल्कुल इसको जलाना नहीं है कि धुआंधार बिल्कुल गर्म करना है, ऐसा नहीं करना है। बस हमको इतना गर्म करना है कि इसकी हीट हमको हाथ ऐसे ऊपर करें तो हमें महसूस हो, इतना हमें गर्म करना है। और फिर उसको थोड़ा सा ठंडा हो जाने देंगे और फिर हम अपनी जो वेजिटेबल्स हैं उसमें कुछ और मसाले ऐड करेंगे, जैसे हल्दी वगैरह ऐड करेंगे और जो ये हमने मसाला अपना प्रिपेयर करके रखा है हम उसको ऐड कर देंगे। और फिर साथ ही ऐड करेंगे हम हल्दी हल्दी पाउडर और उसके बाद में ऐड करेंगे हम नमक। और नमक थोड़ा सा यहाँ पे हमको ज़्यादा ही ज़्यादा ही ऐड करना है क्योंकि अचार में थोड़ा नमक ज़्यादा अच्छा लगता है। और उसके साथ ही ऐड किया था मैंने थोड़ा सा आमचूर और कश्मीरी लाल मिर्च और सबको अच्छे से मिक्स कर दिया। उसके बाद में थोड़ा सा यहाँ पे तेल ऐड किया है। हमको यहाँ पे अभी ज़्यादा तेल ऐड नहीं करना है, बस इतना तेल ऐड करना है कि हमारे सारे मसाले अच्छे से कोट हो जाएं। और फिर हम एक जार में इसको भर लेंगे अच्छे से। जो जार हमारा सूखा हुआ हो, चाहे आ, आप ग्लास का जार लीजिए या प्लास्टिक का जार लीजिए, बस वो अच्छे से सूखा हुआ हो, पानी बिल्कुल भी ना हो। और मैंने इसको जितना भी अचार था सारा अच्छे से दबा दबा के इसमें भर दिया था और एक कपड़ा लगा के इसको अच्छे से बंद कर दिया और दो तीन दिन के लिए इसको धूप में रख दिया था। उसके बाद देखिए ये ऐसा हो गया है। और अब इसके बाद हम रख डालेंगे इसमें ऑयल। तो हमने ऑयल फिर से गर्म कर लिया है, हल्का सा ही गर्म किया है, बहुत ज़्यादा उबलता हुआ ऑयल नहीं है। हमको अपनी बॉटल पूरी फिल नहीं करनी है ऑयल से, हमको इतना ऑयल डालना है कि हमारा आधे से ज़्यादा ऑयल रहे और थोड़ा सा हिलाते डुलाते रहेंगे और हम इसको थोड़ा सा धूप में रखेंगे। हमारा अचार काफ़ी अच्छा और स्वादिष्ट बन के रेडी होगा। आप चाहें तो इसमें नींबू का रस भी डाल सकते हैं, जिससे इसका टेस्ट और ज़्यादा एनहेंस हो जाएगा और खाने में बहुत ज़्यादा यम्मी लगेगा। तो अगर वीडियो पसंद आए हो तो please like, comment and share.